क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। देखिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आप ऑप्शन पर ध्यान दीजिए। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ऑप्शन है 300, 305, 355 और डी ऑप्शन है तीन सौ छियासठ। ठीक है, अब हम ऊपर में छः के स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस होता है, सात के स्क्वायर उनचास होता है, आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौंसठ होता है, नौ के स्क्वायर इक्यासी, दस के स्क्वायर सौ होता है। छत्तीस चौंसठ कितना होता है, सौ, सौ सौ कितना होता है, दो सौ, प्लस में नौ एक दस, आठ चार बारह एक तेरह, एक सौ तीस, यानी कि तीन सौ तीस। तीन सौ तीस ऑप्शन में है। अब देखो तीन सौ तीस यहाँ पर सारे ऑप्शन जो है तीन सौ के लगभग में है, यानी कि नीचे में एक आ सकता है, नीचे में एक आ सकता है, दो नहीं आ सकता है, दो आएगा तो फिर इसके आधा हो जाएगा ना, एक पॉइंट पाँच भी नहीं आ सकता है। यानी कि हम कर सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इतना आपको सोचना पड़ेगा, आपके सामने ये ऑप्शन आए तो इतना आपको सोचना पड़ेगा कि कैसे इस क्वेश्चन को करना है। अदरवाइज मैं सोल्व करके भी आपको बता देता हूँ। ऊपर तक पता चल गया हमें आ गया कितना, तीन सौ तीस आ गया। नीचे को हम देखेंगे तो नीचे को अब देखेंगे सात प्लस चार रूट तीन को हम कैसे लिख सकते हैं। सात प्लस चार रूट तीन को अगर हम सात प्लस सात प्लस चार रूट तीन को हम लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं तीन प्लस चार प्लस चार रूट तीन लिख सकते हैं, तीन प्लस चार प्लस चार रूट तीन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना इसको कैसे। अब यहाँ पर आप बोलें कि इसको ऐसे क्यों लिखा, क्यों, क्योंकि हम जब जब इसको फर्दर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आप लिख सकते हैं, इसको इसको आप लिख सकते हैं टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर तीन और टू इंटू ए भी यानी कि फोर रूट थ्री, यही आया ना फोर रूट थ्री, यानी चार प्लस सात, सात, सात प्लस चार रूट तीन आ गया। तो अगर हम सात प्लस चार रूट थ्री को टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर लिखे तो कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत। उसी तरीके से हम इसको क्या लिख सकते हैं, तीन प्लस एक होगा ना, इस टूटेगा किसमें, तीन प्लस एक में टूटेगा, यानी कि इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ और टू प्लस, इसको तोड़ ही लेते हैं, तीन प्लस एक प्लस टू रूट थ्री, यही होगा ना। तो रूट थ्री प्लस वन का हम यहाँ पर होल स्क्वायर लिख सकते हैं, क्या? रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब यहाँ से देखो नीचे जो ब्रैकेट में हमें दिया गया है रूट के अंदर, रूट के अंदर हमें क्या दिया गया है, पहला रूट के अंदर हमें ये दिया गया है कि इसको मैं लिख सकता हूँ टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर माइनस है, दूसरों को हम दूसरा काम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखो स्क्वायर से जो ये रूट है कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से, तो बचेगा क्या आपका टू प्लस रूट थ्री, ये माइनस का रूट थ्री और ये माइनस का वन, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, टू माइनस वन बचेगा कितना आपका वन, तो बटे में कितना आ गया आप, आपका वन आ गया, तीन सौ तीस बटे में वन आंसर आ जाएगा आपका कितना तीन सौ तीस। देखिए आपको क्वेश्चन को करने के लिए सोचना पड़ेगा, ठीक है, आपने ऑप्शन देखा, ऑप्शन 300 के लगभग में है, यानी कि नीचे में वन आ रहा होगा। आप 10 सेकेंड या 15 सेकेंड के अंदर इस क्वेश्चन को कर पाएँगे। हालाँकि अब इस तरीके से क्वेश्चन का जो ऑप्शन है काफ़ी क्लोज दिया जा रहा है, पर फिर भी अगर आपको एग्जाम में दिया जाए अगर इस तरीके से ऑप्शन, तो आपको ऐसे ही सोचना है, पूरे सोल्यूशन को नहीं करना है।